हेलो दोस्तों, नोकिया वापस ला चुका है अपना nokia 5310। अगर आपको याद हो इनिशियल डेज जब स्मार्टफोन्स नहीं होते थे तब फीचर फ़ोन्स में थोड़े ऐसे नोकिया के स्मार्टफोन्स थे जो काफ़ी फेमस है। फेमस इसलिए क्योंकि हर एक यूज़र के पास यही फ़ोन्स मिलते थे और nokia 5310 xpressmusic नाम के टैग के साथ आ रहा था तब, और वो one of the most recommended, मतलब जो जहाँ भी आप शॉप्स में भी जाओ तो वही दिखता था कि चलो 5310 ले लो, क्योंकि सिर्फ यहाँ पर कॉलिंग या बैटरी वो इंपॉर्टेंट नहीं, उसके साथ साथ म्यूज़िक प्लेबैक का जो था वो म्यूज़िक ऑप्शंस मिलते थे आपको nokia 5310 xpressmusic में। तो अब नोकिया ने सोचा है हम इस फ़ोन को वापस से रीलॉन्च करें मार्केट में, तो ये है nokia 5310। हालांकि इसमें Xpressmusic का टैग नहीं है तो उसका तो पता नहीं रीज़न क्या है, मगर यहाँ पर आपको वो टैग नहीं दिखेगा, सिर्फ nokia 5310 है। और इसकी प्राइस है ऑफिशियल प्राइस 3399 रुपये। और ये आता है 2.4 इंच डिस्प्ले के साथ, नॉन टच ऑब्वियस है क्योंकि फीचर फ़ोन ही है ये, और ड्यूअल स्पीकर्स के साथ आता है, तो ऊपर और नीचे दो स्पीकर है, तो म्यूजिक में जो कंसंट्रेशन किया गया है वो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। उसके साथ साथ fm radio का सपोर्ट है और ये वायरलेस fm radio के साथ आ रहा है, एंड MP3 player भी आ रहा है जो इक्वलाइजर के साथ यहाँ पर आपको मिल रहा है। तो ये है इनके major features, dual speakers, FM radio, MP3 player और उसके साथ साथ माइक्रो SD card slot, जिसमें आपको थर्टी टू जी बी तक का माइक्रो SD card use करके म्यूजिक आप स्टोर करके प्ले कर सकते हो। प-, पहली बात आपको ये तो इंपॉर्टेंट रहेगा ही क्योंकि इसके अंदर का जो स्टोरेज है वो सोलह एम बी का है, तो उसमें से थोड़ा तो अपने आप फ़ोन ही यूज़ करेगा, तो कैमरा के थोड़े से मतलब कैप्चर्स के लिए वो जो बचा कुचा स्टोरेज रहेगा वो काम आएगा। और बारह सौ एम एच की बैटरी है इस फ़ोन की, जिसमें अगर आप सिंगल सिम यूज़ करोगे तो तीस घंटे तक का, तीस दिन तक का स्टैंड बाय मिलेगा, और अगर ड्यूअल सिम यूज़ कर रहे हो तो बाईस दिन का स्टैंड बाय टाइम मिलेगा। और इसमें मिनी सिम का सपोर्ट है, नैनो सिम का सपोर्ट नहीं है, तो अगर आप अपना रेगुलर सिम इसमें डालना चाहते हो तो उसका, उसका अडेप्टर भी आपको साथ में रखना पड़ेगा। तो यह है nokia 5310 जो वो Xpressmusic फ़ोन था। डिज़ाइन के हिसाब से सिमिलर है, बट ये थोड़ा मोटा लगता है अगर मुझे जहाँ तक याद है, क्योंकि मैंने अपना nokia 5310 xpressmusic खो दिया था, तो उसके बारे में मैंने ट्वीट भी किया था उस टाइम पे कि मैंने वो फ़ोन घुमा दिया है। तो यह है इसका ब्लैक एंड रेड का कॉम्बिनेशन और यह है नोकिया वाला रिंगटोन। तो आ, ये ब्लैक एंड रेड का कॉम्बिनेशन है, और एक कॉम्बिनेशन रहेगा वाइट एंड रेड। और ये राइट साइड में आप ये कंट्रोल बटन्स देख सकते हैं, play and pause, skip track and यहाँ पर वो भी मिलेगा कि प्रीवियस ट्रैक जाने का ऑप्शन। और लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपको वॉल्यूम रॉकर बटन्स मिलेंगे, और ये काफ़ी बड़े बड़े बटन्स हैं तो वो आ, मतलब वैसे भी हेल्प करेंगे ही, और ऑडियो आउटपुट भी काफ़ी ज़्यादा रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि नो सिम कार्ड, दो सिम कार्ड स्लॉट है, तो यहाँ पर उसके बारे में मेंशन किया गया है। एंड मेन्यू के अंदर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे। स्नेक गेम तो मिल रहा है नोकिया की तरफ से, तो वो एक अच्छी बात है। गैलरी है, कैमरा है और ब्राउज़र भी मिल रहा है, मगर ये फोर जी नहीं रहेगा, ये टू जी के सपोर्ट के साथ ही आता है। तो अगर आप जियो इस पर यूज़ करना चाहोगे अपना जियो सिम, तो वो यूज़ नहीं होगा।
और अब अगर मैं सेटिंग्स के अंदर ही आपको ले चलूँ और दिखाऊँ कि क्या क्या यहाँ पर आपको सेटिंग्स है, तो काफ़ी सेटिंग्स मिल ही रही हैं वैसे तो, बट मेरे लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहेगा ये दिखाना कि इसमें जो म्यूज़िक के ऑप्शन है वो क्या है। तो पहली बात तो यहाँ पर आपको रेडियो दिख रहा है, तो रेडियो पे अगर क्लिक करेंगे, ये देखिए वायरलेस एफएम रेडियो चल रहा है। तो insert headset to get better performance तो आपको दिखाएगा, बट आप विदाउट हेडफोन्स भी इसको आसानी से यूज़ कर सकते हो। अब ये ट्यून करेगा, बेटर है कि मैं इसको मैन्युअली ट्यून, ट्यून करूँ एंड ऑटो ट्यूनिंग। तो राइट, राइट बटन को अगर हम होल्ड करके राइट जाएंगे तो ऑब्वियसली स्टेशन चेंज होंगे,
ईशा, और वो जब पैदा हुई तो she was not crying at all. ऐसे कैसे? अब वैसे वैसे तो वो सब छोड़, तू ये बता कि डॉक्टर ने कौन सा गाना गा के ईशा को कहा?
सेव स्टेशन और ये सब आप चेंज कर सकते हो। स्विच ऑफ करता हूँ इसको मैं। हेडफोन्स के साथ तो ऑब्वियसली यूज़ कर पाओगे, मगर वायरलेस एफएम रेडियो का भी यहाँ पर सपोर्ट मिल रहा है। और ऊपर की तरफ वो हेडफोन जाके उसके साथ साथ माइक्रो यूएसबी का पोर्ट है एंड बॉटम में सिर्फ ये एक छोटा सा स्लिट आपको मिलेगा जहाँ से आप फ़ोन का बैक ओपन कर सकते हो। तो मैं पहले इसको स्विच ऑफ करता हूँ सो that आपको मैं इसके अलग-अलग जो सेक्शन है वो दिखा दूँ अंदर के। तो अगर आप फ़ोन को ओपन कर रहे हो, यहाँ पर पहली बात ये मिलेगी आपको बारह सौ एम एच वाली बैटरी एंड उसके साथ साथ दो सिम कार्ड स्लॉट है, जो मैंने कहा था मिनी सिम स्लॉट्स है, तो वन एंड टू दो स्लॉट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर माइक्रो, माइक्रो या नैनो सिम लगाने का ऑप्शन नहीं है, तो आपको एडाप्टर के साथ लगाना पड़ेगा। और ये एक वीजीए कैमरा है जो फ्लैश लाइट के साथ आ रहा है। तो पीछे ये है सारी चीज़ें। अब वापस फ़ोन को बंद करता हूँ और एक बार पैकेज के अंदर और क्या मिल रहा है वो भी दिखाता हूँ आपको। तीन हज़ार, तीन हज़ार चार सौ रुपये का फ़ोन है। वैसे इन अ वे फ्रैंकली मैं कहूँ तो मतलब और एक दो हज़ार डाल दो और एंड्रॉयड फ़ोन भी मिल जाएगा आपको बेसिक यूसेज के लिए। मगर कई सारे यूज़र्स होते हैं जो अभी भी सोचेंगे कि मुझे एक फीचर फ़ोन चाहिए जो ज़्यादा बैटरी लाइफ दे, और नॉस्टैल्जिया का भी फैक्टर है। मतलब अगर आपको ऐसे होगा कि यार मैंने पास्ट में ख़रीदा था नोकिया का ऐसा फ़ोन जो म्यूज़िक में भी काफ़ी हेल्प करता था, तो ये एक ऐसा फ़ोन आपको मिलेगा। यहाँ पर five E five fifty M A का सपोर्ट के साथ चार्जर मिल रहा है और एक बेसिक ईयरफोन्स का सेट भी मिल रहा है, तो अलग से आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है। बेसिक अगर ईयरफोन्स आप चाहते हो कि ठीक है चल जाएगा काम, तो यहाँ पर वो भी आपको पैकेज के अंदर मिल रहा है। सिम कार्ड इजेक्टर टूल नहीं मिलेगा क्योंकि आपने देख लिया यहाँ पर सिम कार्ड इजेक्टर की ज़रूरत ही नहीं है। बैटरी ऊपर का निकाल दो और आपको सिम कार्ड का स्लॉट मिल जाएगा। तो ये इसका यूज़र मैनुअल है, क्विक स्टार्ट गाइड, और बाकी कुछ नहीं मिलेगा आपको बॉक्स पैकेज में। तो हम अगर म्यूज़िक एप्लीकेशन के अंदर जाते हैं और ऑप्शंस में जाएंगे तो यहाँ पर आपको इक्वलाइज़र मिल जाएगा, जहाँ पर आप normal, bass, dance, classical, treble, party, pop, rock, ये सब ऑप्शंस में से चूज़ कर सकते हो। बेस लगा के अगर ये इक्वलाइज़र सेट किया तो अगर म्यूज़िक हम प्ले कर रहे हैं इस पर तो वो विद सम बेस आएगा। इतना ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा या नहीं वो हम टेस्ट करेंगे, मगर कम से कम आपको यहाँ पर इक्वलाइजर का ऑप्शन मिल रहा है एक बेसिक स्मार्टफोन के अंदर। और ये है इसका कैमरा, जो कि एक वीजीए कैमरा है, फ्रंट कैमरा नहीं रहेगा, बस रियर कैमरा यहाँ पर आपको मिल रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कम से कम एटलीस्ट एक मतलब ठीक ठाक का एक व्यू आपको मिल जाएगा यहाँ पर। And photos, flash on, video camera आप टर्न ऑन कर सकते हो, बट वीजीए क्वालिटी का ही वीडियोस लेगा ये। और ब्राइटनेस को आप चाहे तो कम कर सकते हो यहाँ पर, अगर फ़ोटो लेने के टाइम अगर आपको ब्राइटनेस कम रखनी हो तो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मतलब काफ़ी डिसेंट दिखेगा एटलीस्ट। एंड uh, अब हम वापस जाएँ तो ये इसका इंटरफेस था, मतलब आप यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्या क्या अवेलेबल है। कैमरा एंड देन स्नेक का गेम है, अलार्म क्लॉक, वीडियोस, काउंटर्स नाम का एप्लीकेशन, नोट्स भी आप यहाँ पर लिख सकते हो, असैसिन्स क्रीड गेम यहाँ पर एसफाल्ट सिक्स भी अवेलेबल है एंड डूडल जंप। तो गेम्स चाहेंगे आप अगर तो अलग से गेमिंग का मैं वीडियो बनाऊंगा, बट शायद आपको इतने गेम्स यहाँ पर मिलेंगे भी नहीं खेलने के लिए, ये तो बेसिक एक्सपीरियंस के लिए होता है। तो ये था एक quick unboxing and hands on with the Nokia 5310 Xpressmusic। नाम तो टैग यहाँ पर है नहीं, मगर एटलीस्ट you know ऐसी चीज़ें हैं कि मतलब brings you back the memories, मतलब नॉस्टैल्जिया फैक्टर जो है। एंड 3400 रहेगा इसका प्राइस। एंड ये थे इसके सारे फीचर्स। अमेजोन पर अवेलेबल रहेगा और अभी 16 तारीख से इसका प्री बुकिंग स्टार्ट होगा और 23 तारीख को इसका लॉन्च होगा और सेल रहेगा अमेजोन पर। तो इस वीडियो में इतना ही। ये था Nokia 5310 स्मार्टफोन। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Gizmo Times Hindi को। देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।